नमस्कार दोस्तों, GK SANSAR में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है क्योंकि आज हम सब डिस्कस करेंगे ब्रिटिश शासन काल में जो प्रमुख एक्ट लाई गई थी उनके बारे में। तो आप इस वीडियो को एंड देखिएगा क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है आपके सभी परीक्षा दृष्टि से। तो यहाँ पे एक्ट है, ये वर्ड्स है और किस गवर्नर जनरल या वायसराय के दौरान वो एक्ट आया उसको हम यहाँ पर देखेंगे और साथ ही साथ इसमें मुख्य बिंदु क्या थी उस पर भी हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर के बारे में। ठीक है, रेगुलेटिंग एक्ट कब आया? सत्रह सौ तिहत्तर में। और किसके समय में आया? वारेन हेस्टिंग के समय में। इसके अंतर्गत जो मुख्य बिंदु थी वो थी भारत पर ब्रिटिश शासन का सीमित नियंत्रण। साथ ही साथ इसी के अंतर्गत, ठीक है, रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर जो है इसी के अंदर यह प्रावधान लाया गया कि बंगाल का जो गवर्नर है वह बंगाल का गवर्नर जनरल बन गया। ठीक है, बंगाल का गवर्नर बंगाल का गवर्नर जनरल जो है रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर के तहत बना और इसके अंदर, ठीक है, इसी के अंदर मद्रास और मुंबई के गवर्नर जो है अधीन कर दिए गए, यानी कि इसे इसके नीचे रखे गए। पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी में, ठीक है, पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी किसके समय में आया? वारेन हेस्टिंग के समय में ही आया और इसमें बोर्ड ऑफ कंट्रोल की स्थापना की गई। क्लियर। उसके बाद आया चार्टर एक्ट अठारह सौ तेरह। इस ये किसके समय में आया? लॉर्ड मिंटो के समय में आया और इसके अंतर्गत जो मुख्य बिंदु है वो है कंपनी के व्यापारिक एकाधिकार की समाप्ति, चीन को छोड़कर, और साथ ही साथ सभी अंग्रेज व्यापारियों को भारत से व्यापार करने की छूट इसमें दी गई। अगर आपसे पूछा जाए वह कौन सा एक्ट है जिसके अंदर अंग्रेज व्यापारियों को भारत में व्यापार करने की छूट मिली, तो है चार्टर एक्ट अठारह सौ तेरह। उसके बाद आता है चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस जो कि लॉर्ड विलियम बेंटिक के समय में आया और ये जो है मुख्य बिंदु की अगर हम बात करते हैं तो इसके अंतर्गत कंपनी का भारत से व्यापार करने तथा चीन के व्यापार के एकाधिकार की समाप्ति की गई। बंगाल का गवर्नर जनरल का गवर्नर जनरल बनना, ठीक है, बंगाल का जो गवर्नर जनरल था वो क्या बन गया? गवर्नर जनरल बन गया। हम लोगों ने देखा कि रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर के अंदर बंगाल का गवर्नर जो था वो बंगाल का गवर्नर जनरल बना था, ठीक है। लेकिन अठारह सौ तैंतीस के अंतर्गत चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस के अंदर जो बंगाल का गवर्नर जनरल था वो क्या बन गया? गवर्नर जनरल बन गया, ठीक है। और भारत के गवर्नर जनरल भारत की परिषद में एक विधि पार्षद की नियुक्ति और साथ ही साथ मैकाले प्रथम विधि पार्षद और सत्ता का पूर्ण केंद्रीकरण जो है इसी के अंतर्गत किया गया। किसके अंदर? चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस। उसके बाद आता है चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन। ये आया था लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल के दौरान और इसके अंदर जो मुख्य बिंदु थी वो थी ब्रिटिश संसद को किसी भी समय इच्छा अनुसार कंपनी से भारत का शासन अपने हाथों में लेने का अधिकार, ठीक है। इसमें क्या था कि ब्रिटिश संसद को यह अधिकार हो गया कि किसी भी समय इच्छा अनुसार कंपनी से भारत का शासन जो है अपने हाथों में लेने का अधिकार। और सरकारी सेवाओं के लिए आईसीएस परीक्षा का प्रारंभ जो है इसी के अंतर्गत किया गया, चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन के अंतर्गत। और बंगाल के लिए पृथक लेफ्टिनेंट गवर्नर की नियुक्ति की गई, यानी कि बंगाल के लिए अलग से एक लेफ्टिनेंट गवर्नर की नियुक्ति की गई।
और गवर्नर जनरल की परिषद में कानून बनाने में सहायता करने के लिए छह नए सदस्यों की नियुक्ति की गई। अभी हम लोगों ने क्या देखा था कि गवर्नर जनरल की परिषद स्थापित की गई थी, ठीक है, और इसी के अंदर ये हुआ था चार्टर एक्ट 1833 में, लेकिन तिरपन में क्या हुआ कि ये जो परिषद थी उसको कानून बनाने के लिए जो सहायता होगी उसमें नए छः सदस्यों को शामिल किया गया, ठीक है, कि परिषद को छः मेंबर दिए गए जिससे कि आसानी से जो भी कानून है उसको बनाया जा सके और उसके लिए नियुक्ति की गई। इसी के अंदर विधि पार्षद को गवर्नर जनरल की परिषद के पूर्ण सदस्य का दर्जा दिया गया। हम लोगों ने देखा था अभी कि इसके अंदर क्या हुआ कि विधि पार्षद की नियुक्ति भी की गई थी चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस के अंतर्गत। तो तिरपन में क्या हुआ कि विधि पार्षद को गवर्नर जनरल की परिषद में पूर्ण सदस्य का दर्जा मिला। उसके बाद आता है अठारह सौ अंठावन का अच्छे शासन का अधिनियम लॉर्ड कैनिंग के समय में आया और इसके अंतर्गत भारत का शासन ब्रिटेन, ब्रिटेन की संसद को दिया गया, ठीक है। भारत का जो शासन है ब्रिटिश, ब्रिटेन की संसद को जो दिया गया वो अठारह सौ अंठावन अच्छे शासन का अधिनियम के अंतर्गत दिया गया और इसके अंतर्गत कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स और बोर्ड ऑफ कंट्रोल को समाप्त करके उनके अधिकार भारत सचिव को सौंप दिए गए और साथ ही साथ पंद्रह सदस्यीय भारत परिषद की स्थापना भी इसी के अंतर्गत किया गया। उसके बाद आता है आपका भारतीय परिषद अधिनियम, ठीक है, भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ, ये भी लॉर्ड कैनिंग के समय में आया और इसमें जो मुख्य बिंदु थी, मुख्य बातें जो थी वो थी भारतीयों काउंसिल में प्रवेश, साथ ही साथ वायसराय की परिषद में पांचवें सदस्य, अर्धमंत्री की नियुक्ति, वायसराय को नियम बनाने तथा अपनी परिषद के विस्तार का अधिकार इसमें दिया गया। उसके बाद आता है भारतीय परिषद कानून अठारह सौ बानवे, ये लेंस डाउन के समय में आया और इसमें जो मुख्य बिंदु थी, जो मुख्य बातें थी इस एक्ट के अंतर्गत, वो था कि केंद्रीय व्यवस्थापिका सभा के सदस्यों की जो संख्या है उसको कम से कम दस और अधिक से अधिक सोलह निश्चित कर दी गई, यानी कि कम से कम दस होंगे और अधिकतम सोलह होंगे। और केंद्रीय तथा प्रांतीय व्यवस्थापिकाओं में गैर सरकारी सदस्यों की संख्या में भारी इसमें वृद्धि की गई। किसमें? भारतीय परिषद कानून अठारह सौ बानवे में, जो कि लेंस डाउन के समय आया था। उसके बाद आता है मार्ले मिंटो अधिनियम उन्नीस सौ नौ, लॉर्ड मिंटो के समय में आया था। इसके अंतर्गत जो बातें थी वो थी केंद्रीय व्यवस्थापिका जो है उस सभा के सदस्यों की संख्या सोलह से बढ़ाकर साठ कर दी गई। हम लोगों ने अभी क्या, क्या देखा कि भारतीय परिषद कानून जो था अठारह सौ बानवे, इसके अंतर्गत कम से कम दस और अधिकतम सोलह थी, लेकिन मार्ले मिंटो अधिनियम के अंतर्गत क्या किया, सोलह से बढ़ाकर साठ कर दिया गया। और प्रांतीय व्यवस्थापिकों की जो संख्या है, सदस्यों की जो संख्या थी उसमें भी वृद्धि कर दी गई, यानी बढ़ोतरी कर दिया गया। उसके बाद आता है मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड, चेम्सफोर्ड अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस, जो कि लॉर्ड चेम्सफोर्ड के शासनकाल में आया और इसमें जो मुख्य बिंदु थी वो थी प्रांतों में द्वैध शासन की शुरुआत, केंद्रीय व्यवस्थापिका जो थी वो दो सदनों में विभाजित और व्यवस्थापिका सभा के सदस्यों को सीमित मतदान का अधिकार, ये सभी किए गए किसमें? लॉर्ड चेम्सफोर्ड के शासनकाल में जो आया मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड अधिनियम 1919, उसके अंतर्गत। उसके बाद आता है भारत सरकार कानून यानी भारत सरकार अधिनियम 1935, ये आया था लॉर्ड वेलिंगटन के समय में और इसके अंतर्गत जो मुख्य बिंदु थी वो थी भारतीय संघ की स्थापना, प्रांतों की स्वायत्तता और शासन के संपूर्ण विषयों का संघीय, प्रांतीय और समवर्ती सूची में विभाजन। ये किया गया भारत सरकार अधिनियम 1935 में, जो कि लॉर्ड वेलिंगटन के समय में आया था। उसके बाद आता है भारतीय स्वतंत्रता कानून उन्नीस सौ सैंतालीस, यह आया था लॉर्ड माउंटबेटन के समय में और इसके अंदर जो बातें थी वो थी भारत का विभाजन कर भारत व पाकिस्तान नामक दो नए राष्ट्रों का निर्माण और ब्रिटिश सम्राट की सर्वोच्चता जो है उसे समाप्त कर दिया गया, इसी के अंतर किया गया और ब्रिटिश सम्राट की भारत सम्राट की उपाधि जो थी वो समाप्त हुई। किसके अंतर्गत? भारतीय स्वतंत्रता कानून उन्नीस सौ सैंतालीस के अंतर्गत। तो ये थी मुख्य एक्ट जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। तो उम्मीद करता हूँ आप सबको वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और अगर कोई सुझाव हो आपके पास तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलेंगे आप सबके साथ नेक्स्ट वीडियो।